बच्चों, हम बात कर रहे थे आर्थिक क्रियाओं पर। आर्थिक क्रियाएँ, जैसा कि हमें पता ही है, जिनसे आय की प्राप्ति होती है, ऐसे कार्य जो हम करते हैं तो उनसे हमें आय मिलती है, वो हमारी आर्थिक क्रियाएँ हो गई। लेकिन इन आर्थिक क्रियाओं के भी प्रकार हैं, जिस पर हमने अभी जो पिछले चैप्टर्स में है उस पर चर्चा की है। पहला प्राथमिक क्रिया, दूसरा द्वितीयक क्रिया, और आज जिसमें हम बात करेंगे वो है तृतीयक क्रियाकलाप। मनुष्य सीधे आ, जैसे ही पृथ्वी पर मनुष्य की उत्पत्ति हुई तो हम कह सकते हैं कि वो विकास के हर पड़ाव को एकदम से उस सीढ़ी पर तो नहीं चढ़ गया, धीरे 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 एक एक सीढ़ी एक एक स्टेप को वो क्रॉस करता गया, या हम कहें कि विकास के हर एक पायदान पर वो चढ़ता गया। तो जब स्टार्टिंग या सबसे शुरुआत के समय की हम बात करें तो हम कह सकते हैं कि जब आदि मानव का समय था तब वो संग्रहण, आखेट, उसके बाद फिर उसने विकास किया तो पशुचारण, पशुचारण के बाद फिर से उसका विकास हुआ और उसने कृषि करना जो है वो प्रारंभ किया। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जैसे जैसे कार्य आगे बढ़ते गए तो वो विकास के हर पायदान को पार करता गया है। और हमने बात की है कि कृषि या पशुचारण, आखेट, संग्रहण, ये सब प्राथमिक क्रियाकलाप हैं क्योंकि ये सीधे प्रकृति से जुड़े हुए हैं। अब इसके बाद फिर से आ, उसने अगले पायदान पर कदम रखा और जिसे हम कहते हैं द्वितीयक क्रियाकलाप। द्वितीयक क्रियाकलाप क्या होंगे? जो प्राथमिक क्रियाकलाप से प्राप्त जितनी भी वस्तुएँ या पदार्थ हैं उस पे वो रूप परिवर्तन कर देता है, उसके फॉर्म को चेंज कर देता है, तो हम कहते हैं कि द्वितीयक क्रियाकलाप है। और ये सीधे तौर पर विनिर्माण उद्योग से जुड़े हुए हैं। इस पे हमने बात ही, की ही थी कि कपास जो है वो कृषि से संबंधित हो गया, कृषि से संबंधित कार्य है, लेकिन जैसे ही उस कपास में रूप परिवर्तन करके उससे धागे और रेशे निकालकर मनुष्य जो है वो किसी उद्योग में, कारखाने में वस्त्र का, सूती वस्त्र का निर्माण करता है, तो वो उससे रिलेटेड सूती वस्त्र उद्योग हो गया। और कपास से कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है वो आपका सूती वस्त्र हो गया। उसका मूल्य भी परिवर्तित हो गया और उसके रूप में भी परिवर्तन हुआ, रूप में परिवर्तन हुआ जिससे उसकी वैल्यू और ज़्यादा पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गई। तो ये बात हो गई थी द्वितीय क्रियाकलाप की।
लेकिन आप सोचिए कि जब आप डेली मर्रा दैनिक जीवन में हम कह सकते हैं जो आप दुकान जाते हैं, दुकान से एक बिस्किट का पैकेट आप उठा कर ले आए या एक पेन उठाकर आप ले आए, एक कॉपी ले आए, तो वो चीज़ आप तक कैसे पहुँच रही है? ऐसा तो नहीं है कि आप सीधे कारखाने में चले जाते हैं। भाई, जहाँ पर उत्पादन कार्य हो रहा है, हमने द्वितीय क्रियाकलाप के अंतर्गत विनिर्माण उद्योग के संबंध में बात की थी, तो वहाँ से वो किसी व्यापारी तक आता है और उस व्यापारी से फिर आप उस चीज़ की खरीद फरोख्त करते हैं, उससे प्राप्त करते हैं। तो उद्योग से, विनिर्माण उद्योग से आप तक या व्यापारी तक और व्यापारी से आप तक लाने का जो काम हो गया, या हम कहें कि कृषि से संबंधित भी प्राथमिक क्रियाकलाप में भी तृतीयक क्रियाकलाप का उपयोग होता है, उसके बिना हम उसकी कल्पना नहीं कर सकते, क्योंकि खेतों से जो में जो कपास का उत्पादन हो रहा है, उस कपास को उस उद्योग तक लाने का, कारखाने तक लाने का काम, लौह अयस्क जो आपको धरातल से प्राप्त हो रहा है, किसी खनन क्षेत्र से प्राप्त हो रहा है, उस खनन क्षेत्र से उस उद्योग तक लाने का काम कहाँ से होगा? भाई, उसके लिए आपको परिवहन के साधन की आवश्यकता होगी। आप किसी परिवहन के साधन के द्वारा ही उसे आ, आ, कृषि फॉर्म से लेकर उद्योग तक या खनन क्षेत्र से उद्योग तक या फिर जो व्यापारी तक वो तैयार माल आया उस व्यापारी से आप तक भी लाने के लिए हमें परिवहन और परिवहन, व्यापार और विनिमय की आवश्यकता होती है। तो हम सीधे तौर पर कह सकते हैं कि जो आज हम बात करेंगे TERTIARY ACTIVITIES या तृतीयक क्रियाकलाप की, तो ये तृतीयक क्रियाकलाप जो है वो सीधे तौर पर सर्विस सेक्टर से जुड़े हुए हैं, मतलब सेवा जो क्षेत्र हैं उनसे ये जुड़ा हुआ है। इस एक बार हम थोड़ा सा डिटेल में और चर्चा कर लें, जैसे प्राथमिक क्रियाकलाप और ये प्राकृतिक संसाधनों का सीधा उपयोग, द्वितीयक क्रियाकलाप इसमें मूर्त उत्पादन, मूर्त उत्पादन से संबंधित है और इस मूर्त उत्पादन के लिए उत्पादन से जो संबंधित तकनीक है, मशीनरी है, औजार है और ये सारे जो उत्पादन के प्रोसेस हैं वो किसी फैक्ट्री या कारखाने में संपन्न होंगे, तो इन सब की ज़रूरत पड़ती है, आवश्यकता होती है। लेकिन जब हम तृतीयक क्रियाकलाप की बात करते हैं तो तृतीयक, तृतीयक जो क्रियाकलाप हैं ये मूर्त उत्पादन से संबंधित नहीं है, ये अमूर्त उत्पादन से संबंधित हैं। जैसे कि हम देख सकते हैं आपकी कक्षा में आपको टीचर पढ़ाते हैं, या जब आपको फीवर आ गया, आपकी तबीयत सही नहीं रही तो आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं। आपके घर में आ, कोई घरेलू समस्या आ गई, कानूनी समस्या आ गई, तो उस कानूनी सलाह के लिए आप अपने किसी वकील के पास जाते हैं।
तो ये सारे क्या हैं? टीचर के पास आप जा रहे हैं, टीचर मूर्त रूप में किसी आ, कोई उत्पादन नहीं कर रहा है, वकील कोई प्रोडक्ट या आ, किसी वस्तु का निर्माण नहीं कर रहा है, डॉक्टर कोई उत्पाद नहीं बना रहा है, लेकिन अमूर्त रूप में, अप्रत्यक्ष रूप में हम कह रहे हैं कि वो आपको अपनी सेवाएँ प्रदान कर रहा है। आप अपने शिक्षक के पास अपनी शाला में इसलिए जाते हैं क्योंकि आपको ज्ञान अर्जन करना है, ज्ञान प्राप्त करना है, नॉलेज गेन करना है आपको। आपका जो डॉक्टर है वो आपको दवाइयाँ लिखता है, दवाइयाँ देता है, सलाह देता है, जिससे आप अपनी तबीयत को सही रखते हैं। तो भाई ये सारी चीज़ें हैं, ये अमूर्त उत्पादन से संबंधित है, डायरेक्ट किसी वस्तु का निर्माण नहीं किया जा रहा है, लेकिन ये आपकी आवश्यकताओं को संतुष्ट कर रहे हैं। आपके लिए अमूर्त रूप में हम कह सकते हैं कि नॉलेज भी क्या, नॉलेज तो ऐसे ही किसी, कोई भी टीचर जो है वो क्लास तो नहीं ले सकता, कोई व्यक्ति जो है वो क्लास नहीं ले सकता, ना किसी भी व्यक्ति से आप कानूनी सलाह ले सकते हैं। इसके लिए वो शिक्षक जो है या वो वकील या डॉक्टर, किसी भी की हम बात करें तो वो क्या करता है कि ये चीज़ें जो है वो थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकली दोनों ही रूप से संबंधित हैं। पहले इन्होंने इस चीज़ की अच्छी तरह से पढ़ाई की और फिर उसको प्रैक्टिकल तौर पर उस पर एक रिसर्च किया, उसकी प्रैक्टिस की और उसके बाद फिर वो इस स्टेज पर पहुँचे हैं कि वो अपना जो ज्ञान है वो दूसरे को प्रदान करते हैं। तो तृतीय क्रियाकलाप सीधे तौर पर सेवा क्षेत्र या सर्विस सेक्टर से संबंधित है। अब हम बात करते हैं कि इन तृतीयक क्रियाकलाप जो किए जाते हैं, जैसे टीचर आपको ज्ञान प्रदान कर रहा है या डॉक्टर जो है वो आपको दवाई दे रहा है, दवाई लिख रहा है, या इस एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं, आपके घर में नल खराब हो गया है या आप फर्नीचर का काम करवा रहे हैं तो वो फर्नीचर का काम करने के लिए एक बढ़ई आ रहा है या नल ठीक करने के लिए कोई प्लम्बर आता है, प्लम्बर ही उस काम को कर सकता है क्योंकि उसे उस चीज़ में विशेषज्ञता जो है वो हासिल है। आप और हम उस काम को अच्छी तरह से नहीं कर पाएँगे। तो ये जो जितने भी लोग ये सारे काम कर रहे हैं, जो हमें सेवा प्रदान कर रहे हैं, इनके लिए हम उन्हें कोई ना कोई भुगतान कर रहे हैं। जैसे डॉक्टर को आप फीस देते हैं तभी वो आपका इलाज कर रहा है, टीचर को सैलरी मिल रही है, प्लम्बर को आप मजदूर मजदूरी के रूप में एक भुगतान कर रहे हैं, या आप आ, बस से कहीं पर यात्रा करते हैं, हम परिवहन के अंतर्गत बात करें तो परिवहन भी एक सेवा है क्योंकि वो आपको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने का काम कर रहा है और वो फ्री में नहीं करता। बस वालों बस वाला जो है वो आपको ऐसे ही नहीं बैठाएगा।
इसके बदले आप उसको कुछ भुगतान करेंगे तभी वो आपको गंतव्य तक पहुंचाएगा। तो सेवा सेक्टर में, सर्विस सेक्टर में जो भी कार्य किए जाते हैं या जो उत्पाद दिए जाते हैं हम कहें, उसके बदले उन्हें कोई ना कोई किसी न किसी रूप में हम भुगतान करते हैं, तभी हमें वो सेवा जो है वो प्राप्त होती है। अब ये जो TERTIARY ACTIVITIES है या हम तृतीयक सेवाओं के अंतर्गत बात करें तो हम कहेंगे कि ये कर्मचारियों की कुशलता और उसके अनुभव पर निर्भर करता है। और ये जो अमूर्त उत्पादन के रूप में हमें प्राप्त होता है, ये जो है वो सभी आपके जो कर्मचारी है उसकी कुशलता या अनुभव की हम बात कर रहे हैं तो उसके आधार पर उनका स्तरीकरण भी होता है या उस, इस कुशलता और अनुभव के आधार पर ही उन्हें भुगतान किया जाता है। तो हम बात करते हैं TERTIARY ACTIVITIES में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। तो व्यापार है, परिवहन है, संचार है और सेवाएँ। ये ऐसी, आ, ये जो चारों चीज़ें हैं हम ये कहें या इसके तृतीय क्रियाओं के जो चारों पार्ट हैं वो ये हैं कि हमको उन्हें प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत भी इसकी ज़रूरत पड़ेगी और चाहे हम सेकेंडरी एक्टिविटीज़ की बात करें तब भी हमें इन सभी की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि विनिर्माण उद्योग में जो उत्पादन हो रहा है वो जो उद्योगपति है जिसने वो इंडस्ट्री स्थापित की है वो खुद के लिए तो वो इस्पात का निर्माण नहीं कर रहा है, उसे किसी न किसी अन्य उद्योग में कच्चे माल के रूप में या जो वो प्रोडक्ट बना रहा है वो किसी और को भेजना है। तो इसके लिए व्यापार की ज़रूरत पड़ेगी और विनिमय की भी आवश्यकता पड़ेगी और वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए परिवहन की आवश्यकता पड़ेगी और सेवाओं की ज़रूरत, ज़रूरत पड़ेगी। सेवाओं की ज़रूरत इसलिए पड़ेगी चाहे वो बीमा हो या बैंक है, ये सभी भी क्या हैं, सेवाओं के एक रूप हैं। तो जब लेन देन का विनिमय या व्यापार का कार्य किया जाएगा तो नेचुरली है कि हमें उसमें बैंकिंग सेवा की ज़रूरत पड़ेगी ही। इतने आ, बड़े स्तर पर पैसों का लेन देन होता है तो हमें बैंकिंग सेक्टर की भी ज़रूरत पड़ती है और चीज़ों को कहीं नुकसान ना होने पाए या यदि आ, हो भी जाता है तो उसकी भरपाई के लिए हमें बीमा सेक्टर की भी ज़रूरत पड़ती है। तो ये सेवाएँ भी इसके अंतर्गत हम सेवा क्षेत्र के अंतर्गत इन सभी को लेते हैं। तो आ, हम बात करते हैं कि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो जहाँ प्राथमिक कच्चे माल से संबंधित, द्वितीयक क्रियाएँ उद्योग से संबंधित, तृतीयक क्रियाएँ जो हैं वो उपभोक्ता से संबंधित हैं और ये उपभोक्ता किसी उत्पाद को उपयोग के बदले हमने बताया कि कोई ना कोई किसी न किसी रूप में वो भुगतान करता है और ये सीधे तौर पर संबंधित है ज्ञान से, नॉलेज से, नॉलेज सेक्टर से ये संबंधित है।
तो आइए अब हम बात करते हैं आगे कि तृतीयक क्रियाकलाप के जितने भी हमने देखे प्रकार, तो उसमें एक-एक करके हम विस्तृत रूप में चर्चा करेंगे। अब हम बात करते हैं तृतीय क्रियाकलाप के प्रकारों पर। तो इसमें हमने देखा कि व्यापार, परिवहन, संचार एवं सेवाएं तृतीय क्रियाकलाप के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं व्यापार पर। व्यापार ये शब्द पुराना नहीं है, बहुत प्राचीन है और बहुत प्राचीन काल से ही ये जो व्यापार है वो किया जाता रहा है। जैसे हमारे भारत में जो मसालों का उत्पादन होता है उसका भी व्यापार जो है वो बहुत प्राचीन काल से होता आ रहा है। या हम कहें कि प्राचीन काल से ही रेशम मार्ग के द्वारा रोम, इटली या इन देशों की तरफ जो है वो व्यापार होता था। तो इसमें सबसे पहले तो हम समझ लें कि व्यापार क्या होता है। व्यापार का मतलब होता है वस्तुओं का लेन देन, या हम कह सकते हैं वस्तुओं का क्रय विक्रय, खरीदना और बेचना, इसे ही तो हम कहते हैं व्यापार। प्राचीन समय में हम देखते थे कि जो वस्तुओं का जो क्रय विक्रय है, जैसे किसी को दूसरे वस्तु की आवश्यकता है, मान लो मुझे आटे की आवश्यकता है और दूसरे को सब्जी की आवश्यकता है, तो वस्तुओं का लेन देन के माध्यम से उसमें पैसे नहीं, जितनी सब्जियां उस एक किलो आटे के बदले आते हैं तो उतना मैंने एक किलो आलू ले लिया और उसके बदले में उसे ज़रूरतमंद को आटा दे दिया। अब इसका जो स्वरूप है वो बहुत बहुत हद तक जो है वो चेंज हो गया है। हालांकि हम देखेंगे कि विश्व के भी, भी बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर इस प्रकार का व्यापार होता है, लेकिन अब इसका स्वरूप जो है वो बहुत चेंज हो गया है। तो सीधी सी बात, जब हम किसी वस्तु को खरीदते हैं या बेचते हैं तो उसे हम व्यापार कहते हैं, और इस व्यापार का एकमात्र उद्देश्य होता है लाभ कमाना। मतलब जब भी व्यापार किया जाएगा तो उसका उद्देश्य लाभ कमाना होता है। अब ये व्यापार कई स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर भी हो सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हो सकते हैं। और व्यापार के जन्म के लिए या व्यापार की शुरुआत कैसे हुई हम कह दें तो ये मान सकते हैं कि हम पूरी पृथ्वी पर ये देखेंगे तो हमें प्राकृतिक विषमता देखने को मिलती है। और इस प्राकृतिक विषमता के कारण चाहे वो खनिज अयस्क हो या हम किसी फसल की बात करें या किसी भी वस्तु या पदार्थ की हम बात करें, तो ये हर जगह हमको इसका उत्पादन अलग-अलग देखने को मिलता है।
कहीं पर दूध जो है वो अधिक उत्पादन हो रहा है तो डेयरी प्रोडक्ट से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो वहाँ पर उत्पादित की जा रही हैं। कहीं पर पेट्रोल के बहुत अधिक भंडार हैं, किसी क्षेत्र में सोने के हमको भंडार मिलते हैं लेकिन लोहा वहाँ पर कम मिलेगा, कहीं पर लौह अयस्क बहुत अधिक मात्रा में है तो कोयला कम मिलेगा। तो ये जो विषमता हमें देखने को मिलती है, चाहे किसी भी खनिज तत्व की हम बात करें या किसी भी वस्तु या पदार्थ की, जिसका वितरण जो है वो पूरे विश्व में हमको असमान मिलता है। और इसी असमानता के कारण ही कहें या ये असमानता ही जो है वो व्यापार को जन्म देती है, क्योंकि यदि मेरे देश में लौह अयस्क जो है वो बहुत अधिक उत्पादित हो रहा है लेकिन मेरे यहाँ कोयला नहीं मिल रहा है, तो मुझे उद्योगों के लिए कोयले की आवश्यकता होगी। तो मैं उसे क्या करूँगी, ऐसे देश जहाँ पर कोयले का एक्सेस में उत्पादन होता है, अतिरिक्त उत्पादन होता है, वहाँ से मैं अपने लिए कोयला खरीदूँगी। और दूसरा देश जहाँ पर लौह अयस्क का उत्पादन जो है वो कम है, कम भंडार मिलते हैं, तो वो हमारे देश से लौह अयस्क का आयात कर लेगा। तो हम कह सकते हैं ना कि भाई जो हमारी आवश्यकताएँ हैं, एक तो विषमता हमको देखने को मिल रही है कि सभी जगह चीज़ें जो हैं वो अलग-अलग वितरित हैं, ये भी व्यापार को जन्म देती है। और दूसरी चीज़ आवश्यकताएं, है ना, मतलब कहीं पर वो मेरे उपयोग से ज़्यादा उत्पादन हो रहा है तो मैं उसको क्यों रखूं, फिर मैं उसको क्या करूंगी, जिसको उस चीज़ की आवश्यकता है उसको मैं बेच दूंगी, विक्रय कर दूंगी उसका, और उससे उसके बदले में मुद्रा प्राप्त कर लूंगी, आय प्राप्त कर लूंगी। तो यही चीज़ें हैं जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को या हम कहें राष्ट्रीय व्यापार या व्यापार की ही जननी है, जिसके कारण व्यापार जो है इन चीज़ों में असमानताओं के कारण व्यापार का जन्म होता है। लेकिन ये जो व्यापार है उसके भी अलग-अलग प्रकार हैं। अभी मैं एक छोटा एग्जाम्पल आपको देती हूँ। जैसे आप सुबह-सुबह एक दूध का पैकेट लेने जाते हैं किसी डेयरी में, तो आपको क्या लगता है उस डेयरी में वहीं पर उस शॉप में ही पूरे दूध का उत्पादन हो रहा है और पूरी प्रोसेसिंग हो रही है कि उसको पैकेजिंग की जा रही है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। वो जो डेयरी शॉप वाला है वो भी किसी होलसेलर, जहाँ पर वो दूध का वो हजारों के रूप में जो पैकेजिंग करता है या पैकेट वो मंगाता है, वहाँ से वो रिटेलर के पास आता है और उस रिटेलर से फिर वो उपभोक्ता तक पहुँचता है। ऐसे ही जैसे आप एक कॉपी या पेन की बात कर लें हम, तो आप अपने आसपास के किसी स्टेशनरी शॉप में जाते हैं तो वहाँ से आप क्या करेंगे, एक या दो पेन ही लेंगे ना, या चार से पांच कॉपियां ही खरीदेंगे। लेकिन वो जो रिटेलर शॉप वाला है वो तो रिटेल शॉप वाला हो गया, वो रिटेलर शॉप वाला बल्क में कहीं पर किसी थोक व्यापारी से पूरे कॉपियों का बंडल, मतलब कई सौ, करीब पचास सौ कॉपियाँ या उससे भी अधिक अपनी ज़रूरत के अनुसार, अपनी आवश्यकता के अनुसार उसे ये अंदाज़ा हो जाता है कि उसके एरिया में कितने कॉपी या पेन की खपत है। उसके अनुसार वो किसी होलसेलर व्यापारी से वो कॉपियाँ और पेन जो है ले आता है और उसका स्टॉक रखता है और उतना ही संग्रहण या स्टॉक रखेगा जितना उसे पता है कि इतने दिन में ये इसकी बिक्री हो जाएगी, जितनी डिमांड है उस एरिया में। लेकिन आ, वो जो होलसेलर है वो भी कहीं से होलसेलर के पास तो आ, बल्क में रहता है, वो कॉपियों के कई हज़ार बंडल रखेगा और वो कई हज़ार बंडल जो है वो अलग-अलग रिटेलर शॉप को या रिटेल शॉप वालों को वो बेचता है। लेकिन उसके पास वो बल्क में कहाँ है, कहाँ से आएगा? तो वो थोक व्यापारी किसी दलाल से या कई बार उस फैक्ट्री या कारखाने से ही वो पूरे बल्क में सामान को उठा लेता है। तो ये एक चेन सी बनती है कि भाई हमने देखा पहले किसी फैक्ट्री या कारखाने से जो होलसेलर है, जिसको कि हम थोक व्यापारी कहते हैं, ये थोक व्यापारी लेकर वो सामान आता है और उस थोक व्यापारी से फिर जो रिटेलर होता है, रिटेल शॉप वाले होते हैं, फुटकर व्यापारी होते हैं, वो सामान लेकर आते हैं और उस रिटेल व्यापारी से या हम कहें फुटकर व्यापारी से फिर आप या हम जो उपभोक्ता हैं वो कुछ आ, दो या चार की गिनती में वो सामान हम उनसे लेते हैं। तो ये हो गया व्यापार। अब व्यापार की जो हमने अभी चर्चा की प्रकार, तो पहला आपका फुटकर व्यापार होता है और दूसरा थोक व्यापार। फुटकर व्यापार मतलब रिटेल जो बिजनेस होता है, फुटकर रूप में जो व्यापार किया जाता है, और दूसरा जिसको हम होलसेल कहते हैं या होलसेलर जो व्यापार करते हैं उन्हें होलसेलर या थोक व्यापारी। तो आइए हम जानते हैं कि फुटकर व्यापार क्या होता है या रिटेल व्यापार क्या होता है। इसमें हम देखेंगे वस्तुओं या पदार्थों का जो सीधा संबंध होता है, या हम कहें कि इन रिटेलर शॉप वालों के पास, ये रिटेलर या हम कहें फुटकर व्यापारियों के पास जो सामान होते हैं वो सीधे उनसे उपभोक्ता को दिए जाते हैं या उपभोक्ता को वो बेचते हैं। अभी हमने एग्जाम्पल लिया ना, चाहे वो दूध का पैकेट हो, ब्रेड का पैकेट हो, या हम बिस्किट की बात कर लें, एक पेन या कॉपी की बात कर लें, तो ये सारा हम क्या करते हैं, अपने आसपास के किसी स्टेशनरी शॉप से, किराने की दुकान से या फिर डेयरी से ये सामान हम उठाते हैं। कुछ नंबर्स पे दो चार दूध के पैकेट लेंगे, एक दो कॉपियाँ लेंगे, एक दो पेन ले सकते हैं। तो ये सीधे इस रिटेल व्यापारी से उपभोक्ता तक पहुँचते हैं। फिर ये जो रिटेलर्स होते हैं या जो फुटकर व्यापारी होते हैं, ये बिक्री के अनुसार अपना भंडार रखते हैं। अभी मैंने बात की ना कि उन्हें एक अंदाज़ा हो जाता है कि कितने मात्रा में उस क्षेत्र में, उस एरिया में उस चीज़ की डिमांड है। वो कुछ भी हो सकता है, चाहे वो कपड़े हो सकते हैं या वो बर्तन हो सकते हैं, जूते हो सकते हैं, सबकी क्या होती है, रिटेल शॉप होती है। तो उन व्यापारियों को एक अंदाज़ा हो जाता है और वो देखते हैं कि वहाँ उस चीज़ की कितनी डिमांड है उस एरिया में, और उसके आधार पर ही वो क्या करते हैं, उसका स्टोरेज रखते हैं, उसका भंडार रखते हैं। बहुत ज़्यादा मात्रा में वो स्टोरेज नहीं करते, वो उतनी ही मात्रा रखते हैं जितनी खपत हो जाए। अब इसी में भंडार रहित उदाहरण में भी हम देख सकते हैं कि कुछ फेरी वाले आपके घर के दरवाजे तक आते हैं, वो कपड़े के लिए हो सकते हैं या कुछ चिप्स के पैकेट के सामान के लिए हो सकते हैं, या ठेले में कुछ ठेले कुमचे वाले आते हैं खाने का सामान लेकर, या फिर कुछ छिटपुट बर्तन प्लास्टिक के सामान लेकर, कुछ खिलौने लेकर। तो ये सभी जो हैं ये भंडार रहित उदाहरण के भंडार रहित उदाहरण हैं। हम कह सकते हैं ये भी फुटकर व्यापारी ही होते हैं, लेकिन ये डोर टू डोर जो है वो सर्विस देते हैं। आपके दरवाजे तक पहुंचते हैं कि क्या आपको ये लेना है, आपको कपड़े लेने हैं, आपको कुछ ये प्लास्टिक के खिलौने लेने हैं, तो ये आपको घर तक, घर पहुंच सेवा दे रहे हैं। तो इसे हम डोर टू डोर सेवा देने वाले व्यापारी भी कहते हैं। अब इसका हम दूसरा प्रकार देखते हैं, थोक व्यापारी या होलसेलर जिसे हम कहते हैं। होलसेलर जो होते हैं ये आ, किसी आ, दलाल के माध्यम से या जो सौदागर हम कह सकते हैं कि जो डायरेक्ट फैक्ट्री और होलसेलर इनके बीच की कड़ी का काम करते हैं, या फिर आ, ये खुद ही जो होलसेलर होते हैं डायरेक्ट उस फैक्ट्री या कारखाने से ही एक बहुत बड़े पैमाने पर, एक बहुत, बहुत बड़े बल्क पे वो क्या करते हैं, सामान को उठा लेते हैं और इनके द्वारा जो व्यापार किया जाता है उसे हम थोक व्यापार या होलसेल व्यापार कहते हैं। इसमें हम देखते हैं कि ये जो होलसेलर्स होते हैं वो रिटेलर्स जो फुटकर व्यापारी होते हैं इनको ये उधार देते हैं और ये आ, इनके ही दम पे चलते हैं, हम कह सकते हैं कि होलसेलर के ही, आ, क्योंकि जो फुटकर व्यापारी होते हैं कुछ सामानों के लिए हो सकता है उनके पास उतने पैसे ना हो, तो वो एक सौदा कर लेते हैं इन होलसेलर से कि भाई आप इतना सामान हमें दे दीजिए और इतने उधार में, और फिर जब ये सामान बिक जाएंगे तो ये पैसे हम आपको वापस कर देंगे।
तो ये बहुत जो है होलसेलर जो है वो इन फुटकर व्यापारियों को उधार भी देते हैं। और ये पूरे एक बल्क में उठाते हैं, उस बल्क में उठाकर फिर वो अलग-अलग जो रिटेलर्स होते हैं, फुटकर व्यापारी होते हैं, उनको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं या रिटेलर्स ही इन होलसेलर से सामान जो है वो उठाते हैं। अब इसमें एक और चीज़ है, श्रृंखला भंडार की हम बात करेंगे या चैन स्टोरेज। तो चैन स्टोरेज क्या होता है? आपने अपने शहर में देखा होगा, आप बोलते हैं कि आ, आ, बाटा का शोरूम यहाँ पर है या रिलायंस का शोरूम है। तो अगर आपको कोई मोबाइल लेना है, है ना, या फिर हम कहें कि कोई शूज़ लेना है जिसका जो ब्रांड है, है ना, जैसे हम कहें कि भाई बाटा का लेना है हमें, या आ, कोई भी सामान जो किसी ब्रांड पे चल रहा है तो वो बाटा का क्या है, वो बाटा का जो प्रोडक्शन है, चाहे वो शूज़ का करे, जूते चप्पल का करे या बैग का, आ, बैग भी बनाए जाते हैं उसके द्वारा। तो ऐसा नहीं है कि वो रायपुर शहर में ही वो प्रोडक्ट जो है वो बन रहा है या बिलासपुर शहर में ही वो प्रोडक्ट बन रहा है, आपके छत्तीसगढ़ में वो प्रोडक्ट बन रहा है, ऐसा नहीं होता। वो जहाँ पर ये कंपनी एक थोक में, एक बल्क में जो वो प्रोडक्शन जिस कारखाने में वहाँ पर उसका उत्पादन किया जा रहा है, वहाँ से वो क्या होता है, सीधे अलग-अलग जो होलसेलर्स होते हैं वहाँ से होलसेलर्स उस सामान को उठा दे, उठा लेते हैं एक बल्क में, और उसके बाद एक चेन बनती है। फिर वो अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में हम बात कर लें या अलग-अलग स्टेट में उसको वो होलसेलर जो हैं उठा लेते हैं और उसके अलग-अलग शोरूम जो हैं वो उन स्थानों पर स्थापित कर दिए जाते हैं। फिर हम कहते हैं कि हमको लेना है तो इसका शोरूम यहाँ भी है, बिलासपुर में भी है, रायपुर में भी है या भिलाई में है, हम किसी भी शहर की बात, बात कर सकते हैं। और अगर हमें वो सामान लेना है तो हम सीधे उस शहर के उस, आ, उस चीज़ के शोरूम में चले जाते हैं। फिर हम कपड़े में भी बात कर लें तो जैसे एक क्लब फॉक्स है, हम एक ब्रांड बन गया है कि हमें उसके पैंट और शर्ट लेने हैं, तो ये सिर्फ रायपुर में ही नहीं मिलेंगे आपको, छत्तीसगढ़ के और अलग-अलग शहर में भी मिलेंगे। जैसे प्यूमा है, उसका आपको शूज़ लेना है, कपड़े लेने हैं, तो इसके लिए भी आप क्या करेंगे, ये चैन स्टोरेज है, है ना, वो फैक्ट्री से सामान उठाकर एक चैन के रूप में वहाँ पर वो छत्तीसगढ़ आ गया, छत्तीसगढ़ के फिर अलग-अलग शहरों में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, और अगर आपको वो सामान लेना है तो आप उसके उस शोरूम में जाकर वो सामान उठा सकते हैं।
तो ये एक चेन बन जाती है जिसको कि श्रृंखला भंडार या चैन स्टोरेज कहा जाता है। और ये हम सीधे तौर पर कहें तो ये भंडार गृह जो है, ये भंडार गृहों का चैन स्टोरेज की बात कर रहे हैं हम। ये भंडार श्रृंखला भंडार की जब हम बात कर रहे हैं तो हम कहेंगे कि ये भंडार गृहों का एक ऐसा समूह होता है जिसमें कोई भी सामान या माल होता है, वो उसका भंडार या स्टोरेज एक कुशल और अनुभवी विशेषज्ञ जो होते हैं उनको दे दिया जाता है और सीधे ही फैक्ट्री से वस्तुओं और सामानों का वो क्या कर लेते हैं, निर्माण कर लेते हैं। तो ये हो गई चैन स्टोरेज या श्रृंखला भंडार की बात। अब हमने अभी देखा कि फुटकर व्यापार या व्यापार के जो प्रकार देखे, फुटकर और थोक व्यापार। तो ये फुट व्यापार ही जो किया जाता है तो ये कहाँ से किया जाएगा, इसके अलग-अलग सेंटर्स होते हैं, केंद्र होते हैं, तो जिसे हम कहते हैं व्यापारिक केंद्र। जिन कस्बों या नगरों में हम कहें कि व्यापार का कार्य किया जाता है उसे हम व्यापारिक केंद्र कहते हैं। अब ये व्यापारिक केंद्र अलग-अलग हो सकते हैं। अगर आप किसी ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो वहाँ पर भी व्यापार किया जाता है। यदि आप एक शहरी क्षेत्र में हैं तो आपको पता होगा कि वहाँ पर भी व्यापार जो है वो किया जाएगा। तो एक ग्रामीण विपणन केंद्र कह सकते हैं और दूसरा जो है वो नगरीय विपणन केंद्र होता है।